नमस्ते, मैं पारुल। आज एक बहुत ही प्यारी सी मूवी का रिकमेंडेशन लेकर आई हूँ Popcorn Talkies में, a man called Otto. Netflix पर ये मूवी है और ये कहानी है एक तुनक मिजाज व्यक्ति की जो वेल ऑर्गेनाइज्ड रहना पसंद करता है, एक इंक्लूसिव सोसाइटी चाहता है, अपने पास पड़ोस के पर्यावरण को अच्छा और साफ़ सुथरा रखना चाहता है, जिसे काम से समय से पहले निकाल दिया गया है, रिटायरमेंट दे दिया गया है और वो घर वापस आकर खुदकुशी की कोशिश करता है जिसमें वो असफल हो जाता है। और ये असफल होता है एक नई पड़ोसन की वजह से जो बार बार आके उसे डिस्टर्ब करती है और वो बार बार खुदकुशी की कोशिशें कर रहा होता है। थोड़ी देर बाद पता चलता है कहानी में आगे कि उसकी पत्नी छः महीने पहले इस दुनिया को छोड़कर जा चुकी है और वो उसके बिना ज़िंदगी का कोई मतलब नहीं समझ रहा है, इसलिए वो ऊपर उसे ज्वाइन करना चाहता है, इसलिए वो खुदकुशी कर रहा है। तो अपनी इस पड़ोसन से वो थोड़ा सा नाराज़ रहता है, वो हर किसी से थोड़ा थोड़ा नाराज़ ही रहता है। लेकिन धीरे धीरे अपनी इस नई पड़ोसी, अपनी बीवी के एक पुराने स्टूडेंट और अपने साथ के एक साथी दोस्त जो उनके पड़ोस में रहते हैं दंपत्ति, उनके साथ मिलकर वो ज़िंदगी को जीने लायक समझने लगता है। ये जो नई पड़ोसी है ये अपने थर्टीज़ में है और ऑटो जो है वो अपने सिक्सटीज़ में है, आया है अभी अभी। दोनों जब भी स्क्रीन पर आते हैं स्क्रीन बहुत समझदार सी लगने लगती है। बड़े अच्छे डिस्कशंस होते हैं दोनों के आपस में। आ, बड़ी प्यारी सी वो लेडी हैं और उनके पास ज़िंदगी जीने के बहुत सारे बहाने हैं जो वो ऑटो को दे सकती हैं। उनमें से एक है गर्मा गर्म और स्वादिष्ट खाना। आपको नहीं पसंद? मुझे तो बहुत पसंद है। कोई आपके लिए खाना बनाए और वो स्वादिष्ट भी हो, और क्या चाहिए ज़िंदगी सेट। खैर, फिल्म में ऑटो का समाज को देखने का इंक्लूसिव नज़रिया बहुत अच्छा लगता है। और एक बार उसकी ये पड़ोसन जो है ये उससे कहती है कि आप मुझे गाड़ी चलाना सिखा दीजिए, तो वो मना कर देते हैं क्योंकि वो किसी से बात नहीं करना चाहते, वो किसी से मिलना नहीं चाहते। लेकिन जब वो किसी और को, उस पड़ोसन को गाड़ी चलाते हुए देखते हैं तो वो उस दिन शाम को उनके घर जाते हैं और उन्हें कहते हैं कि मैं तुम्हें गाड़ी चलाना सिखाऊंगा क्योंकि मैं एक मूर्ख व्यक्ति को एक मूर्ख को गाड़ी चलाते हुए सिखाते हुए देखना नहीं नहीं देख सकता, मतलब सिखाते हुए नहीं देख सकता। तो वो उसे गाड़ी सिखाते हैं और पीछे से एक बार एक बंदा हॉर्न दे देता है तो वो उतर के उसके पास जाते हैं गुस्से में और उसे कहते हैं क्या तुम्हें गाड़ी चलानी सीखनी नहीं पड़ी थी, एक बार और तुमने हॉर्न बजाया तो तुम्हारी मैं छुट्टी कर दूँगा।
और वापस आकर गाड़ी में उस लेडी से कहते हैं कि तुम दो लड़कियों की माँ हो, तीसरे बच्चे की माँ बनने वाली हो, तुम्हारा एक मूर्ख पति है और तुम दूसरे देश से आकर यहाँ पर नई भाषा सीख कर सब कुछ संभाल रही हो, पूरे परिवार को जोड़े हुए हो, तो तुम इतनी मूर्ख तो नहीं हो कि तुम गाड़ी चलाना ना सीख सको। और वो उसे गाड़ी चलाना सिखाते हैं। ये फिल्म देखिएगा दोस्तों, ज़िंदगी की छोटी छोटी बातों से जुड़ी हुई फिल्म है। ये बताने वाली फिल्म है कि आपके दोस्त, आपके पड़ोसी, उनसे सिर्फ कार नई खरीदने और नया अच्छा घर बनाने के लिए ही ईर्ष्या नहीं रखी जा सकती। उनके साथ इसके अलावा भी और बहुत कुछ है जो आप शेयर कर सकते हैं। आ, बाकी ये फिल्म एक स्वीडिश फिल्म का अमेरिकन अडेप्शन है और एक किताब पर आधारित है आ, जिसके लेखक हैं फ्रेडरिक बैकमैन एंड टॉम के अलावा भी इसमें और बहुत सारे कलाकार हैं जिन्होंने काम किया है और उन सब के नाम और और भी ऐसी जानकारियों के लिए जैसे मैंने गूगल किया है, आप भी गूगल पे ये जानकारी ले सकते हैं। वो सब बताने का मेरा मकसद नहीं है। फिल्म थोड़ी सी स्लो है स्टार्टिंग में, लेकिन बाद में बहुत अच्छी लगती है। जब कभी धीमे धीमे से हल्का हल्का सा कुछ देखने का मन हो तो इस फिल्म को ज़रूर देखिएगा। नमस्ते, मैं पारुल, जल्दी मिलते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बाय।